नमस्कार दोस्तों, Boldsky में आपका स्वागत है। रोजाना सुबह के नाश्ते में पराठा हो या ब्रेड, बिना मक्खन के सब अधूरा सा लगता है। इसके साथ ही मक्खन का सेवन पहले से ज्यादा बढ़ गया है। खाने को और टेस्टी बनाने के लिए घी की जगह मक्खन का इस्तेमाल किया जाना लगा है। पराठे, ब्रेड, पास्ता, पाव भाजी, खिचड़ी जैसी चीजों में अब butter का तड़का लगने लगा है। butter सेहत के लिए जरूरी भी है, लेकिन उसका ज्यादा सेवन करना सेहत पर भारी पड़ सकता है। वैसे तो butter का सेवन करना कैंसर से बचाव कर सकता है, दिल को स्वस्थ रख सकता है, हड्डियों को मजबूत बना सकता है, यहाँ तक कि गठिया बादी भी दूर कर सकता है और साथ ही साथ आंखों को भी स्वस्थ रख सकता है। इतने सारे लाभ होने के बाद भी इसका सेवन किन लोगों को नहीं करना चाहिए, आइए जानते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मोटे लोगों की। दरअसल मक्खन में फैट का भी स्रोत है, तो जो लोग मोटापे से ग्रस्त हैं उन्हें इसका सेवन नहीं करना चाहिए। साथ ही जो लोग लगातार अपने वजन को कम करना चाहते हैं उन्हें butter के सेवन से बचना चाहिए। अगर आप दिल के मरीज हैं तो आपको butter का सीमित मात्रा में ही सेवन करना चाहिए। जी हाँ, butter दिल के लिए अच्छा होता है, लेकिन उसमें फैट की मात्रा बहुत ज्यादा होती है, जिसका असर आपके दिल पर पड़ सकता है, क्योंकि कोलेस्ट्रॉल बढ़ने के दौरान खून गाढ़ा पड़ जाता है। butter का ज्यादा सेवन करने से कैंसर का खतरा बढ़ सकता है। मक्खन में कोलेस्ट्रॉल अधिक मात्रा में पाया जाता है, इसलिए कैंसर का खतरा ये बढ़ा सकता है। खास तौर पर मोटे लोग और दिल के मरीजों को butter का ज्यादा सेवन नहीं करना चाहिए, इससे स्वास्थ्य बिगड़ सकता है। आम इंसानों को भी इसका सेवन कम करना चाहिए ताकि इसका कोई भी गलत असर शरीर पर ना पड़ सके, क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं कि चाहे कोई भी चीज़ कितनी भी फायदेमंद क्यों ना हो, उसको सीमित मात्रा में ही खाना चाहिए और ज़रूरी मात्रा से ऊपर कभी नहीं खाना चाहिए। ये बात मक्खन के लिए भी उतनी ही सच है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Boldsky को सब्सक्राइब करें।